परिचय। आज सिम्मी अपनी कॉलोनी में दोस्तों के साथ रंगों का त्योहार यानी होली मना रही है। उसकी कॉलोनी के सभी लोग सेंट्रल पार्क में जमा हुए हैं। वे एक दूसरे को रंग लगा रहे हैं। छोटे बच्चे पानी के गुब्बारे दूसरों पर फेंक रहे हैं। कुछ देर के बाद वे एक दूसरे के साथ दोपहर का भोजन करेंगे। इस पाठ में हम परिवार तथा पड़ोस के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। पड़ोस को परिभाषित करना, परिवार को परिभाषित करना भिन्न भिन्न प्रकार के परिवारों की सूची बनाना, परिवार तथा सामुदायिक उत्सवों के बीच विभेद करना। पड़ोस, किसी घर के चारों ओर या आसपास के क्षेत्र को पड़ोस कहते हैं। आसपास के घर, पार्क, अस्पताल, बाजार सभी पड़ोस के हिस्से होते हैं। परिवार। परिवार एक ही घर में साथ साथ रहने वाले लोगों का समूह होता है। समूह में माता पिता एवं उनके बच्चे होते हैं। एकल परिवार। एकल परिवार एक ऐसा परिवार होता है जिसमें माता पिता एवं उनके एक या दो बच्चे होते हैं। इस प्रकार के परिवार को छोटा परिवार भी कहते हैं। बड़ा परिवार। एक ऐसा परिवार होता है जिसमें माता पिता एवं दो या दो से अधिक बच्चे होते हैं। बड़ा परिवार कहलाता है। संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार एक ऐसा परिवार होता है जिसमें माता पिता बच्चे, चाचा, चाची एवं भांजा भांजी होते हैं। आओ खेलें। सही विकल्पों को उठाकर उनके संगत स्थानों पर रखें। परिवार तथा सामुदायिक उत्सव। पारिवारिक उत्सव वैसे उत्सव होते हैं जिसमें केवल पारिवारिक सदस्य भाग लेते हैं। जन्मदिन उत्सव, शादी उत्सव इत्यादि पारिवारिक उत्सव के उदाहरण हैं। सामुदायिक उत्सव वैसे उत्सव होते हैं जिसमें पड़ोस के सभी परिवार भाग लेते हैं। लोहरी उत्सव, दिवाली उत्सव इत्यादि सामुदायिक उत्सवों के उदाहरण हैं।
दूसरों की देखरेख। हमें अपने परिवार के सदस्यों की देखरेख करनी चाहिए। हमें अपने परिवार के सदस्यों की मदद करनी चाहिए। हमें अपने पड़ोसियों के साथ दोस्ती रखनी चाहिए तथा आवश्यकता पड़ने पर उनकी सहायता भी करनी चाहिए। पालतू जानवरों की देखरेख। हमें अपने पालतू जानवरों की देखरेख करनी चाहिए। हमें उन्हें नियमित रूप से साफ़ रखना चाहिए। हमें उन्हें उचित रूप से खाना खिलाना चाहिए। हमने क्या चर्चा की? किसी घर के चारों ओर या आसपास के क्षेत्र को पड़ोस कहते हैं। परिवार एक ही घर में साथ साथ रहने वाले लोगों का समूह होता है। एकल परिवार एक ऐसा परिवार होता है जिसमें माता पिता एवं उनके एक या दो बच्चे होते हैं। संयुक्त परिवार एक ऐसा परिवार होता है जिसमें माता पिता बच्चे, चाचा, चाची एवं भांजा भांजी होते हैं। पारिवारिक उत्सव वैसे उत्सव होते हैं जिसमें केवल पारिवारिक सदस्य भाग लेते हैं। सामुदायिक उत्सव वैसे उत्सव होते हैं जिसमें पड़ोस के सभी परिवार भाग लेते हैं। हमें अपने प्रियजनों की देखरेख करनी चाहिए।